Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम 6 December 2023 का Current Affairs शॉर्ट नोट्स के माध्यम से रिवाइज करने वाले हैं। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग उसको भी ज्वाइन कर लें। आज का पहला क्वेश्चन है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने किसे वर्ष 2023 का शब्द नामित किया है? हाल ही में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने रेज यानी कि इसका शाब्दिक अर्थ है करिश्मा को यहाँ पर 2023 का वर्ड नामित किया है। रेज का मतलब है यहाँ पर किसी व्यक्ति को आकर्षित या बहकाने की क्षमता रखने वाला। यहाँ पर 2022 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने गोल्डन मोड को यहाँ पर वर्ड ऑफ the year घोषित किया था। अब कुछ इंपॉर्टेंट डिक्शनरी है, इन्होंने हाल ही में 2023 के वर्ड घोषित किए हैं, जिसमें कोलिंस ने एआई को 2023 वर्ड ऑफ the year घोषित किया है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ने यहाँ पर हेलुसिनेट वर्ड घोषित किया है और मरियम डिक्शनरी ने यहाँ पर ऑथेंटिक वर्ड को यहाँ पर 2023 का वर्ड ऑफ the year नामित किया है। नेक्स्ट है, विश्व का पहला पोर्टेबल अस्पताल आरोग्य मैत्री क्यूब को लॉन्च गुरुग्राम में किया गया है। हॉकी 5S Asia cup 2023 का पहला संस्करण भारत ने जीता है। मेल और फीमेल दोनों में भारत ने इसको जीता है। भारतीय फिल्म एवं टेलीविज़न संस्थान के अध्यक्ष आर माधवन बने हैं और इनकी फिल्म रॉकेटरी को बेस्ट फीचर फिल्म का अवार्ड नेशनल अवार्ड्स में दिया गया था। वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड शांता ठोटम को दिया गया है। हाल ही में नवरत्न कंपनी का दर्जा आरसीएफ राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Forbes Asia heroes of philanthropy यहाँ पर फेलेंथ्री 2023 सूची में किसे शामिल किया गया है? Forbes Asia heroes of philanthropy परोपकारी जो सूची है इसमें 15 लोगों को शामिल किया गया है और ये इसका 17वां संस्करण है जिसमें 3 भारतीयों को शामिल किया गया है। पहले हैं नंदन नीलेकणी जो कि इन्फोसिस के को फाउंडर हैं, दूसरे हैं केपी सिंह और तीसरे निखिल कामत को यहाँ पर शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, अक्टूबर मंथ को हिंदू हेरिटेज मंथ घोषित हाल ही में जॉर्जिया ने किया था और इसने हिंदू फोबिया के खिलाफ बिल को भी पारित किया है। अमेरिका स्थित ग्लोबल फाइनेंस पत्रिका ने किसे विश्व स्तर का शीर्ष केंद्र केंद्रीय बैंकर नामित किया है? तो इन्होंने शक्तिकांत दास जो कि भारत के आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं इसको नामित किया है। सिंगापुर के राष्ट्रपति थर्मन शनमुगरत्ना बनी हैं और यहाँ पर ये भारतीय मूल के हैं। आदित्य एल वन को P S L V C fifty seven से लॉन्च किया गया था। FIDE world rapid team championship का पहला संस्करण का आयोजन जर्मनी में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में महिलाओं के खिलाफ सर्वाधिक आपराधिक मामले कहाँ दर्ज हुए हैं? हाल ही में एनसीआरबी यानी कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की यहाँ पर रिपोर्ट आई है। यहाँ पर एनसीआरबी की स्थापना 1986 में हुई थी। 2022 में महिलाओं के साथ अपराध रिपोर्ट हाल ही में जारी हुई है, जिसमें एक साल में 4.45 लाख अपराध यहाँ पर दर्ज किए गए हैं और हर घंटे में इक्यावन एफआईआर दर्ज करी गई, ऐसा बताया गया है। सबसे ज़्यादा अपराध यहाँ पर दिल्ली, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान में होते हैं, इनका क्रम है। इसके अलावा इकतीस हज़ार पाँच सौ बलात्कार के केस यहाँ पर दर्ज हुए हैं, जिसमें राजस्थान और उत्तर प्रदेश क्रमशः एक दूसरे नंबर पर हैं। साइबर क्राइम में यहाँ पर 24 परसेंट की बढ़ोतरी हुई है और आत्महत्या में यहाँ पर 4.2 परसेंट की वृद्धि हुई है। राष्ट्रीय पोषण माह को हाल ही में सितंबर मंथ को घोषित किया गया था। केंद्र सरकार ने एक राष्ट्र एक चुनाव की संभावना तलाशने के लिए रामनाथ कोविंद, जो कि पूर्व राष्ट्रपति हैं भारत के, इनकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया था। रेलवे बोर्ड के सीईओ जया वर्मा सिन्हा को बनाया गया है। Ramon Magsaysay award doctor Ravi Kannan को दिया गया है और ये ऑन्कोलॉजिस्ट हैं। मछुआरों की सुरक्षा के लिए नभमित्र उपकरण को लॉन्च इसरो ने हाल ही में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा अंडर 17 विश्व कप 2023 की विजेता टीम कौन सी है? हाल ही में FIFA under 17 world cup 2023 का आयोजन किया गया और ये इसका उन्नीसवां क्रम था। इसको होस्ट इंडोनेशिया ने किया। विजेता यहाँ पर जर्मनी बना, उपविजेता फ्रांस रहा। गोल्डन बूट ऑगस्टिन रोबर्टो को दिया गया है। बात करें जर्मनी की तो जर्मनी की राजधानी बर्लिन है और यहाँ पर कॉप वन का आयोजन किया गया था। जर्मनी में रूर क्षेत्र है जो कि विश्व का काला प्रदेश है। नेक्स्ट है फीफा वर्ल्ड कप की बात करें तो यहाँ पर मेल वाला कतर दोहा में आयोजित हुआ था। अर्जेंटीना यहाँ पर विजेता बना था, फ्रांस को हराकर। गोल्डन बूट एम्बापे को दिया गया था, गोल्डन बॉल मेसी को दी गई थी और शुभांकर इसका लाइव था। फीमेल वाला फीफा वर्ल्ड कप जो है वो ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में आयोजित किया गया था। इसको जीता था स्पेन ने इंग्लैंड को हराकर। नेक्स्ट है ओरॉन विमान को लॉन्च इसराइल ने हाल ही में किया था। वॉइस टू पार्लियामेंट यहाँ पर समिट का आयोजन ऑस्ट्रेलिया में किया गया है। इसको आयोजित इसलिए किया गया था क्योंकि वहाँ के मूल निवासियों को संविधान में अधिकार देने हेतु जनमत संग्रह संग्रह यहाँ पर कराया गया था। दुनिया की पहली 100 परसेंट इथेनॉल संचालित कार का अनावरण टोयोटा कंपनी के द्वारा किया गया है। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप का आयोजन कोपेनहेगन डेनमार्क में किया गया था और यहाँ पर एच प्रणय ने कांस्य पदक जीता है। शतरंज चैंपियनशिप का आयोजन बाकू अजरबैजान में किया गया था, जिसको जीता मैग्नस कार्लसन ने थे मैग्नस कार्लसन ने था और सिल्वर मेडल are Praggnanandhaa को मिला है।
एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन हंगरी बुडापेस्ट में किया गया था और यहाँ पर नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता था। प्रोजेक्ट एम्बर क्लाउड प्रशिक्षण प्रोजेक्ट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉप 28 में किस राज्य के जल जीवन हरियाली अभियान को अंतर्राष्ट्रीय मान्यता मिली है? हाल ही में कॉप 28 का आयोजन यूएई में किया गया था और ये U N F triple C का सम्मेलन होता है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी। U N F triple C का मुख्यालय बॉन जर्मनी में स्थित है। कॉप वन का आयोजन उन्नीस सौ पंचानवे बर्लिन में हुआ था। कॉप एट का आयोजन 2002 में दिल्ली में हुआ था। कॉप ट्वेंटी सेवन का आयोजन शर्म अल शेख मिस्र में हुआ था। और जो अभी यहाँ पर हाल ही में कॉप ट्वेंटी एट का आयोजन यूएई में किया गया है, वहाँ पर जल जीवन हरियाली मिशन को मान्यता दी गई है और इसको अंतर्राष्ट्रीय मान्यता मिली है। और ये बिहार ने 2019 में शुरू किया था जल जीवन हरियाली मिशन। जल इसके तहत जल और वृक्ष संरक्षण के लिए इसको शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य था हरित बिहार बनाना। नेक्स्ट है 2023 का पहला भारतीय यूनिकॉर्न बनने वाला स्टार्टअप जेप्टो है और ये किराने के सामान की ऑनलाइन डिलीवरी करता है। ब्राइट स्टार 2023 अभ्यास इजिप्ट के द्वारा आयोजित किया गया है और यहाँ पर भारतीय वायुसेना ने पहली बार भाग लिया था। साइक्लोन अभ्यास भारत और इजिप्ट के बीच में हाल ही में आयोजित किया गया था। राष्ट्रीय ई गवर्न गवर्नेंस गोल्ड पुरस्कार 2023 स्वामित्व योजना को दिया गया है। नेक्स्ट है आईबीएसए विश्व खेल 2023 में यहाँ पर भारतीय महिला दृष्टिबाधित क्रिकेट टीम ने यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया को हराकर इसको जीता है, जिसकी कप्तान सुषमा पटेल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रियाद एशियाई पुरस्कार 2000 यहाँ पर पुरस्कार सम्मेलन 2023 में सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट पुरस्कार किसे मिला है? हाल ही में एशियन अवार्ड 2023 का आयोजन रियाद सऊदी अरब में किया गया था और यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट का पुरस्कार शीतल देवी को दिया गया है और ये जम्मू कश्मीर की पैरा तीरंदाज हैं। इन्होंने 19वें एशियन गेम्स में दो गोल्ड मेडल जीते थे। सर्वश्रेष्ठ टीम का अवार्ड ईरान को दिया गया है। नेक्स्ट है, श्री हनुमान लोक की स्थापना करने की घोषणा मध्य प्रदेश सरकार ने किया है। राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी पुरस्कार श्रेणी में पहला अवार्ड इंदौर को दिया गया है। इन्फोसिस के ब्रांड एम्बेसडर मेल में राफेल नडाल हैं, फीमेल में ईगा श्वेटेक हैं। मंदिर संग्रहालय की स्थापना अयोध्या में की गई है। लुपेक्स मिशन जो है चांद के लिए इसरो और जाक्सा यानी कि जापान की स्पेस कंपनी का है। नेक्स्ट है, इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम 2023 कहाँ प्रारंभ हुआ है? हाल ही में इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम का आयोजन भारत मंडपम नई दिल्ली में किया गया है, जिसकी थीम मूविंग फॉरवर्ड है और ये तीसरे क्रम का है। इसका आयोजन इसलिए हुआ है क्योंकि इंटरनेट संबंधित मुद्दों पर ध्यान आकर्षित और बातचीत करने के लिए इसका आयोजन किया गया है। जी ट्वेंटी का हेड 2024 में यहाँ पर ब्राज़ील बनेगा। 2023 में भारत में भारत में जी ट्वेंटी सम्मेलन आयोजित किया गया है। आईओसी की 141वीं बैठक मुंबई में आयोजित की गई थी, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की। यहाँ पर क्रिकेट को 2028 ओलंपिक खेल जो कि लॉस एंजल्स में होंगे वहाँ पर शामिल किया गया है T twenty format. Global fintech summit का आयोजन मुंबई में किया गया है। 69वें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड में best actor Allu Arjun Pushpa film के लिए बने हैं, जबकि बेस्ट एक्ट्रेस आलिया भट्ट और कृति सेनन थी। ब्रिक्स के नए मेंबर जो हैं वो छः यहाँ पर बने हैं, और जिसमें मिस्र, सऊदी अरब, ईरान, यूएई, इथोपिया और अर्जेंटीना शामिल हैं। ब्रिक्स समिट 2023 का आयोजन साउथ अफ्रीका में किया गया था। अगला वाला जो ब्रिक्स समिट है वो रशिया में आयोजित किया जाएगा। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण का अध्यक्ष प्रकाश श्रीवास्तव को बनाया गया है। धौलपुर करौली चौवनवें राष्ट्र चौवनवें टाइगर रिजर्व का संबंध राजस्थान से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौगोलिक सूचना प्रणाली एप्लीकेशन ग्राम मानचित्र किसने लॉन्च किया है? हाल ही में ग्राम मानचित्र को लॉन्च पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा किया गया है और इसको ग्राम पंचायत पंचायत स्तर पर स्थानिक योजना बनाने के लिए शुरू किया गया है। इसमें फ़ोटो खींचकर अपलोड करना है और कार्यवाही जो है एम एक्शन सॉफ्ट कार्रवाई के लिए यहाँ पर एम एक्शन सॉफ्टवेयर को सॉफ्टवेयर को भी यहाँ पर लॉन्च किया गया है। राष्ट्रीय चुनाव आयोग के राष्ट्रीय आइकन राजकुमार राव को बनाया गया है और इससे पहले यहाँ पर सचिन तेंदुलकर जो थे राष्ट्रीय चुनाव आयोग के राष्ट्रीय आइकॉन थे। थाईलैंड के नए पीएम श्रेवा थाविशीन बनी हैं। विश्व एथलेटिक्स संघ के उपाध्यक्ष आदिल सुमरीवाला को बनाया गया है। सबसे लंबे समय तक तैनाती का रिकॉर्ड यहाँ पर आईएनएस वागीर ने बनाया है। बीपीसीएल के ब्रांड एम्बेसडर राहुल द्रविड़ को बनाया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में नौसेना को सौंपा गया पहला सर्वेक्षण जहाज कौन सा है? हाल ही में आईएनएस संधायक यहाँ पर भारतीय नौसेना को सौंपा गया है और ये सर्वेक्षण जहाज़ है जिसका निर्माण Garden Reach Ship Builders Limited Kolkata के द्वारा किया गया है। और यहाँ पर ये सर्वे वेसल है जो कि यहाँ पर पानी में कौन कौन से मिनरल हैं इसका पता लगाएगा, हाइड्रोग्राफिक करेगा ये। आईएनएस अर्नाला जो है भारत का पहला एंटी सबमरीन शिप है जिसको तमिलनाडु से लॉन्च किया गया था। भगवान बिरसा मुंडा भगवान बिरसा मुंडा जुड़वा योजना महाराष्ट्र सरकार ने शुरू किया है। अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन जॉर्डन में किया गया था और यहाँ पर दो गोल्ड मेडल अंतिम पंघाल ने जीते थे। मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा भोजन मार्केट योजना राजस्थान ने शुरू की है। भोजन पैकेट योजना यहाँ पर राजस्थान ने शुरू किया था। उन्नीसवां राष्ट्रमंडल संसदीय संघ सम्मेलन उदयपुर में आयोजित किया गया है।
आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप का यहाँ पर शुभांकर क्रिकेटो वर्ष था और यहाँ पर इसके ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान थे। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पर 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है। पहली बार इसको 2014 में 5 दिसंबर को यहाँ पर मनाया गया था। इसकी थीम 2023 के लिए है soil and water a source of life. 5 December को इसको यहाँ पर इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 5 दिसंबर को थाईलैंड के किंग भूमिवाल का बर्थडे यहाँ पर होता है और इसको एफ ए ओ के द्वारा आयोजित किया जाता है। बात करें एफ ए ओ की तो इसका मुख्यालय रोम इटली में स्थित है और इसकी स्थापना 1945 में होती है। और यहाँ पर वर्ल्ड फूड डे 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। अमृत वृक्ष आंदोलन असम ने शुरू किया है और इसने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कराया है। प्रोजेक्ट क्लैप उत्तराखंड के द्वारा शुरू किया गया है। भारत के पहले थ्री डी मुद्रित डाकघर भवन का उद्घाटन बेंगलुरु में किया गया है। मक्खन महोत्सव अंडूरी का आयोजन उत्तराखंड में हाल ही में किया गया था। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों का कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, अपने मित्रों को भी बताएं और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, वहाँ पर इसका पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद। जय हिंद।